जारखंड कॉंग्रेस में असंतोस उभर कर सामने आया है बेसक चमपई सुरेन की सरकार बन गई उसने फ्लोट टेस्ट पास कर लिया मंत्री मंडल का पटवारा हो गया कैबिनेट का पोर्ट फूलियो डिस्ट्रिब्यूट हो गया बाउजूद इसके अभी भी नाराजगी साफ तोर से कॉंग्रेस विधायकों में देख रही है खास तोर से मंत्री पट को लेका और यहां देखिए अनुप सिंग अनुप सिंग को कोई ख़तरा नहीं है दिल्ली जा रहे हैं कि दाश्ट लोग इनके साथ दिल्ली जा रहे हैं अलाकि यह होटल रासों के बाहर हम खड़े हैं और यहां पे आठ विधायकों ने बैठक की है लगतार इनकी नाराजगी रही है मंत्री मंडल को लेकर इनका साफ तोर से कहना था कि पुराने चेहरे को ही किस आधार पे रिपीट किया है पार्टी ने और इनसे मिलने मुलकात करने खुद बसंद सोरेन भी आये थे अब जखिए यहां से विधायकों का निकलने का सिलसिला सुरू हो गया है एरपोर्ट से यह दिली जाएंगे और इन्होंने कहा है कि हम लोगों ने अपनी बाते जो है वो पार्टी के सामने रख दी है प्रदेश अध्यक्ट के सामने रख दी है पांचमा सीट जो है जब कुमिनेट प्रोग्राम में भी आता राजमान के उसके बाद उनको सपत नहीं दिलाई जाती है तो लगातार जो है इनके तरफ से प्रेसर बनाया गया इन लोगों ने जारखन के कॉंग्रेस प्रोभारी अब्दुल गनी मीर के सामने भी अपनी बाते रखी है पार्टी का यह कहना है कि चुकि वो चार साल परफॉर्म कर चुके हैं तो असेस्मेंट आखिर जो है और चुनाओ में अब समय नजदीक रह गया लोगसभा की चुनाओ में इसलिए उन्हें ही मौका दिया गया है कोई पार्टी ने नया चेहरा इंडक्ट नहीं किया है हलाकि इन में सा चुनाओ आ रहे हैं यहां दो सीटे काने खाली होने वाली राज़सभा की इसके लावा लोगसभा चुनाओ आ रही है उसमें कहीं ने कहीं महागटबंदन के सेहत और उसके लिए जो उसके हेल्थ के लिए यह किसी तरह से इसको जो है अच्छे संकेत नहीं कहे जा सकते हैं महागटबंदन जो यहां चुनाव लड़ना चाहती है लोकसवा चुनाव में लोकसवा चुनाव नजदीक हैं वहाँ पे उनके प्रोस्पेक्ट्स को जटका लग सकता अगर यह नाराजगी बरकरार रती है तो अब देखना है इनका साफ तोर से कहना है हम पार्टी के साथ त तो है लेकिन पार्टी को भी इनके भावना से अवगत होना होगा और इनके भावनाओ का कद्र करना पड़ेगा क्यामरामन राकेस तिवारी के साथ सतीजीत कुमार राची आज तक